दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा। ये m.Stock का डीमैट अकाउंट मैंने ओपन किया है, इसमें आप भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसका बेनिफिट क्या है कि अगर आप नॉर्मल पी बाय कर रहे हैं या सी बाय कर रहे हैं, मीन्स अगर सिंपल बाइंग कर रहे हैं तो आपको उसमें कोई ब्रोकरेज नहीं लगेगा, बिल्कुल ब्रोकरेज फ्री है। देखिए नो ब्रोकरेज है, ये Zero Brokerage फीस है। इसमें बाइंग सेलिंग करते हैं तो हमें फिफ्टी फिफ्टी फाइव रुपीज़ देने पड़ते हैं। इसमें आपके सेवन टू एट रुपीज़ लगेंगे, सर्विस चार्ज जो कि गवर्नमेंट की फीस होती है वो लगेगी। सबसे बड़ा बेनिफिट है कि ये ब्रोकरेज फ्री अकाउंट है। आप अगर अपने ईयरली ब्रोकरेज कैलकुलेट करेंगे इसमें तो आपका देखिए बात कहाँ से कहाँ जा रही है, बहुत पैसा बचा सकते हैं इसमें। इवन मैं तो इसी में अपना करता हूँ, अगर मैं नॉर्मल बाइंग करता हूँ, सी या पी कुछ भी करता हूँ तो मैं यही यूज़ करता हूँ, इसमें मेरे ब्रोकरेज बहुत बचता है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे लिंक से जाके अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। बहुत थोड़ा सा बेनिफिट मुझे हो जाएगा उसके उसमें। Thank you very much. चलिए आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
इलेवेंथ जैन के लिए मैं nifty का लेवल्स क्या क्या निकलेंगे उसका प्रेडिक्शन मैं दे चुका हूँ इसमें, और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप नाइन्थ और टेंथ जैन के जो मैंने लेवल्स दिए थे वो वीडियोस ज़रूर जाके देखें। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। उन्हीं के अकॉर्डिंग, लेवल्स के अकॉर्डिंग ही मार्केट ने काम किया है। जहाँ से मैंने दिया था कि बाइंग आएगी उस लेवल से बाइंग आई, जहाँ से मैंने दिया था कि सेलिंग आ सकती है वहाँ से सेलिंग आई। तो दो दिन के प्रेडिक्शन बहुत अच्छे निकले हैं, बिल्कुल मार्केट ने एज इट इज़ मूव किया है जो लेवल्स मैंने दिए थे। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, मैं अब nifty के ऊपर मैं दे चुका हूँ, थोड़ी देर पहले मैंने अपलोड कर दी है। अब मैं BANK nifty के ऊपर कर रहा हूँ। तो इलेवेंथ जैन को जो बैंक के लेवल्स निकल सकते हैं, ये मेरी प्रेडिक्शन कहती है, वो मैं आपको दे रहा हूँ। तो आप इसमें लेवल्स मैंने आपके सामने ओपन कर रखे हैं, इसको नोट कर लीजिए और कैसे कैसे लेने में वो भी आपको बता देता हूँ। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पी की पोजीशन से कि पी के हमने लेवल्स कहाँ से लेने हैं, क्या लेवल्स निकलते हैं पी साइड के। तो देखिए तीन लेवल मैंने आपके सामने दे रखे हैं। सबसे पहले देखिए, अगर nifty ओपन होता है बिलो 47,420 के, ठीक है, तो हम अपनी पी साइड की पोजीशन बनाएंगे। तो पहली कंडीशन क्या बनती है, मान लीजिए मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन या इसके आस फ्लैट ओपनिंग होता है, ठीक है, और ये जो हमारा लेवल ऊपर दिया हमने, यह इसके आसपास मूव करता है, कुछ टाइम स्पेंड करता है, और एक रेड या तो जोन के अंदर या जोन से बाहर, ठीक है, कहीं भी एक रेड कैंडल बना दे फिफ्टीन मिनट की, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे। तब हमने क्या करना है कि हम पी की एक पी का कॉल ले लेंगे, इसमें पी साइड में जाएंगे, उसमें हमारा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा पी साइड में, मार्केट बेरिश हो जाएगा जब, तो उसमें पी साइड का हमारा टारगेट रहेगा और ये रहेगा ये ये जोन जो सेकंड जोन बने बना है, ये जोन का क्या रेंज है, ये forty seven thousand two hundred लेके forty thousand, forty seven thousand two twenty, मतलब ट्वेंटी टू थर्टी का रेंज आप लेके चल सकते हो। तो इस जोन में जब आ जाएगा तो यहाँ हमारा पहला टारगेट कंप्लीट हो जाएगा।
चाहे तो आप अपना trade एग्जिट कर सकते हैं या एसएल लगा एसएल ट्रेल कर सकते हैं, या फिर कुछ लॉट्स अपने यहाँ निकाल सकते हैं और कुछ लॉट सेकंड टारगेट के लिए होल्ड करके चल सकते हैं। तो अगर ये यहाँ ये टारगेट पूरा होता है और इससे आगे मार्केट बेरिश मोड में जाना शुरू करता है और डाउन जाता है तो हमारा सेकंड टारगेट निकल के आता है, वो ये आएगा। ये सेकंड और फाइनल टारगेट होगा। इसके बाद आप या तो निकल सकते हैं या एस एल ट्रेल करके चले। सबसे बेटर क्या है, एस एल ट्रेल करते जाए। उससे होगा कि अगर मार्केट रिवर्स भी हो जाता है तो हमारा एस एल कट जाएगा और हमें एक फिक्स बेनिफिट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये सेकंड टारगेट क्या निकल के आ रहा है हमारा फोर्टी सेवन थाउजेंड से लेके फोर्टी सेवन थाउजेंड थर्टी तक का, ये हमारा सेकंड टारगेट निकल के आता है, ये बेरिश मोड में, ठीक है, बेरिश मार्केट जब होता है तो। अब सेकंड कंडीशन क्या बनती है वो देख लेते हैं। मैं ये डिलीट कर देता हूँ ताकि आपको चार्ट थोड़ा क्लियर दिखेगा दिखने में और समझ अच्छा आएगा। चलिए सेकंड कंडीशन क्या है, मार्केट कहीं भी गैप डाउन ओपन हो जाता है तो आपने एकदम से पी साइड का trade नहीं बनाना है, इसमें आपने वेट करना है। वेट कब तक करना है कि मार्केट यहाँ से वापस इस लेवल पे आए, और मान लीजिए इस लेवल पे आता है और बिना किसी रेजिस्टेंस के सीधा मार्केट ऊपर निकल जाता है एक बड़ी सी कैंडल बना के, तो आप यहाँ पे सी साइड में एंटर नहीं करेंगे, आपने वेट करना है। वेट करना है मार्केट का थोड़ी देर घूम फिर के, अगर मार्केट वापस यहाँ पे आता है, इस जोन में आ जाता है वापस, और यहाँ पे अगेन एक कैंडल बना देता है, या तो इस जोन की फर्स्ट लाइन पे या सेकंड लाइन पे या जोन के अंदर, मीन्स अपने को फिफ्टीन मिनट की कैंडल मिलनी चाहिए, कहीं भी हो चाहे जोन के अंदर ही क्यों ना हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसे ही हमें रेड कैंडल दिखेगी कि यहाँ पे फिफ्टीन मिनट में, हम अगेन यहाँ से पी की पोजीशन में घुस जाएंगे, और पी की पोजीशन लेने के बाद हमारा टारगेट्स वही है जो मैं पहले बता चुका हूँ, फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट, ये दो हमारी कंडीशन बनती है पी साइड में। अब सी साइड का भी देख लेते हैं कि अगर हमें बाइंग करनी है तो वो किस लेवल से करनी है। तो मैंने इसमें आपको गैप डाउन और फ्लैट मार्केट का दोनों को बता दिया, दो कंडीशन दे दी है मैंने इसमें। गैप डाउन होगा तो हमने कौन से लेवल से सेलिंग करनी है और कौन से लेवल तक वेट करना है। चलिए अब देखते हैं हम मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है मार्केट की, मार्केट मान लीजिए किसी भी लेवल पे खुल जाता है ऊपर के लेवल पे, तो जो रिस्की ट्रेडर है वो यहाँ पे सी की पोजीशन के लिए जा सकते हैं अगर ये मार्केट ऊपर की तरफ जाना शुरू होता है। लेकिन मैं सी की पोजीशन नहीं लूँगा कल, मैं पी में एंटर करूँगा। और मैं पी में कहाँ एंटर करूँगा कि मैं वेट करूँगा इस मार्केट का, मैं वेट करूँगा कि मार्केट अपना मूवमेंट पकड़ के ऊपर तक जाए और मेरे इस जोन में आ जाए। ये जोन क्या है मेरा, forty seven thousand nine hundred से लेके forty seven thousand nine twenty के बीच का जोन है। तो यहाँ तो ये इस के जोन के बीच में या इस जोन के थोड़े नीचे कहीं भी एक फिफ्टीन मिनट का कैंडल बना दे कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद मार्केट यहाँ पे, तो ये इंडिकेशन मुझे मिल जाएगा कि यहाँ से मेरी पी ए की पी की एंट्री करनी है। मैंने पी साइड में मैं पी बाय कर लूँगा अपना। तो और बाय करने के बाद मैं क्या करूँगा, मार्केट का वेट करूँगा, मार्केट बना रहूँगा और वेट करूँगा कि अपना पहले टारगेट पहुँचे। ये इसका पहला टारगेट है, ये जोन, ये क्या जोन है, forty seven thousand seven forty से लेके forty seven thousand seven sixty के बीच के, मीन्स ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के बीच का रखा है मैंने, गैप पॉइंट का गैप रखा है।
तो ये मेरा पहला टारगेट होगा। यहाँ पे मैं एग्जिट भी कर सकता हूँ, एस एल भी ट्रेल कर सकते ला सकता हूँ यहाँ तक, और अपने लॉट भी कम कर सकता हूँ, कुछ एक दो लॉट बचा के आगे ले जा सकता हूँ। सेकंड मेरा टारगेट रहेगा ये वाला 47,580 से लेके 47,600 तक का, और थर्ड टारगेट मेरा रहेगा ये वाला। ठीक है, ये तीनों टारगेट मेरे आ गए। कब? अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है और मेरे इस जोन के पास थोड़ा टाइम स्पेंड करके एक रेड कैंडल देता है मुझे 15 मिनट्स के इस टाइम फ्रेम पे, तब मैं इसमें पी की एंट्री करूँगा और ये मेरे टारगेट्स रहेंगे। सेकंड कंडीशन क्या बनती है इसमें? सेकंड सेकंड कंडीशन बनती है market again gap down sorry gap up open हो गया और मेरे इस जोन पे पहुंच गया और यहाँ टाइम स्पेंड नहीं किया उसने, उसकी वजह सीधा ऊपर निकल गया। तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, बहुत से लोग फिर देखते हैं अगर मार्केट में अप ट्रेंड आ गया फटाफट सी की पोजीशन ले लेते हैं। वो कल नहीं करना है, आपने अपने वेट करना है कि मार्केट फिर घूम के अगेन हमारे इसी जोन में वापस आ जाए। इसी जोन में आने के बाद यहाँ पे एक रेड कैंडल दे दें हमें फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, तो अगेन हम फिर यहाँ से डाउन ट्रेंड पकड़ लेंगे और पहला टारगेट हमारा ये रहा। सेकंड टारगेट क्या रहेगा, ये वाला सेकंड टारगेट है हमारा जो जोन मैंने बना रखे हैं, और ये थर्ड टारगेट है मेरे। ये तीनों टारगेट निकल के आ गए। कब? जब मार्केट गैप अप ओपन होता है और हमारी जोन सीधा ऊपर निकल जाता है बिना किसी रेजिस्टेंस के। उसके बाद वेट करना है, वेट कर जैसे ही मार्केट यहाँ से रिवर्स करता है, रेड कैंडल बनता है यहाँ पे, तो हम अगेन पी की इसमें ले लेंगे। तो ये दो कंडीशन बनती है अपर के, अगर मार्केट गैप अप होता है तो। तो हो सके तो सी अवॉइड करें, सी थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, बाकी वो आपकी कॉल है। ये एक लर्निंग के लिए आपको दिया है मैंने, आप मेरे लेवल्स को देखें, लर्न करें और चार्ट को मॉनिटर करें कि कहाँ कहाँ मार्केट मेरे इस लेवल के अकॉर्डिंग जा रहा है या नहीं जा रहा। तो उसके बाद मुझे प्लीज़ मैसेज करके ज़रूर बताएं। Thank you very much.